बल्कि कोई दो गिने चुने अधानी अभ्माली जैसर लोगों के लिए नहीं, बल्कि कुछ गिने चुने व्याकारियों के लिए नहीं, जो भी जो भी आज JNU के बारे में या पप्लिक पंडर एच्टुकेशन के बारे में खिलाफ पाक कह रहा हैं, वो दरसल कोई एक को बजा बढ़ा रहा है, जो अपने लिये बहल लड़ नहीं सकते हैं, क्योंकि उनका घर, उनका जमी चीन के बोला जारा है कि आप बढ़ो, बोला जारा है कि अगर तुम्हारे पास पैसा नहीं है, अपने घर गिर भी लखो, अपना जमी पेच वार यह सिलसला अपकी बार अगर नोकली नहीं देगा, आपको आगे बढ़ने नहीं देगा, आपको समाज में एक नक्ति के रूप में खड़े नहीं होने देगा, वो पूरी लड़ाई उस ज्यान के लिए है, और वो ज्यान अगर हमारे लिए अधिकार के रूप में नहीं रहेगा, एक प्रिविलेश बनके रहे जाएगा, तो अब उस आत्रेक निति को खारिज करते हैं, इसलिए नाश तो हाड़वर्किंग है, हारवर्ड से नहीं आया है, आज नाशनल एजुकेशन पॉलिसी के द्वारा उसी हारवर्ड उनिवर्शिटी, अक्सवर्ड उनिवर्शिटी को लेके आना चाहते हैं देश में, जेन्यू को, जाम्या को, और डियू जेस को बेतरीन उसके लिए पाइसा दीजिए, अरे बाप अने बाप, ये कैसे पुसर्विस है भाई, हमने तो अल्यडी आपको टैक्स दे चुके हैं, आपका तंका हम देते हैं, आपको इस बात के लिए बिढ़ाया प्रतान बंतियों और वाइस्टां तर बना के, आप हमारे लिए काम कर बल्कि उस corporate के ले नहीं जिनको आपने पिछले 5 साल में 4 लाग करोड टैक्स रिबेट दिया टैक्स देने के पाद लोटा दिया कि आपने दिशिये उन बड़े corporate को पिछले 5 साल में 5.7 लाग करोड का बड़े लोर माफ कर दिये जब पुछता हो कि इतने सारे नवजवाल के एजुकेशन लोन को माफ किया कोई सरकार में जीरो अगर एजुकेशन लोन लेने के लिए करने के लिए उसी लिए आज जो लड़ाई हम लोग लड़ रहे हैं यह सोचना पड़ेगा कि ठाली एक एक जुट होते हुए कुछ गिने चुले दी यू जेंग्यू या जाम्या जैसे लोगों के लिए नहीं बलकि हर चेत्र में जेंग्यू जैसे एक उन्वर्चिटी हो जो हर मजदूर का बच्चा जब सोचता है कि मैं अपने बच्चों को पढ़ाना चाता है वो सो यूनिवर्चिटी आती है यह एंशूर करें कि वो फीज देने लाएक एफोरडबल एकसेसबल और क्वालिटी एजुकेशन दे वो जिरियूद देता है इसलिए आपको डियू से नफरत है इसलिए आप लेस्ट एजुकेशन फॉलिशी देगा है ताकि सामाजिक नाइका ह क्या हो जाए ताकि एकसेसबल क्वालिटी एजुकेशन के हत्या हो जाए ताकि आप हराव से जो यूनिवर्चिटी के चांसलर बनके स्टुडेंट को बोल दिया जाए कि आज एक लार रूपे दीजिए अट बीशे होने के पाल आपसे एक क्रोन रूपे लिया जाएगा य प्यापारी इसको खरीदने लगे कि आप हमारे पास आए आपको भैतरी शिक्षा देगे 5 लाग रूपे हैं 20 लाग रूपे में एक करोड रूपे में जहां पर नॉलेज है डॉलेज के लिए बोली लट जाए कि सबसे ज्यादा कोट पैसा देगा उसमें आप नॉलेज दे कि आप मोदी विरोधी हैं हमने बोला किसी के विरोधी नहीं है हम जनता के बक्ष में खड़े हैं अगर कोई जनता के खिलाब करता है हम उसके भी बक्ष है अगर आज स्टुडेट चाथ और इस देश के हम जनता के खिलाब अगर इस नेशन एजुकेशन पॉलेशी के उसको वोपस करना ही पड़ेगा और बस एकी बात करते हुए मैं अपनी बात को गतम करूंगा बाकी स्पिकर है कल मामिडादा जिक्दिश कुमार और में चाहिए को सेक्रेटरी ने ट्वीट किया है उसके बारे में कहना चाहता हूँ वो ट्वीट और उनका प्रेस लीज द लिए पीज से अपने बोने डिस्कॉड पॉलिशी बहुत बढ़िया है यह कहां से लाएं दरसल अगर आप उसको देखेंगे यह बीपेल के छात्रों के लिए भी पचास परसंट डिस्कॉड नहीं देरा है बलकि पचास परसंट की आई कॉलिडी हो चुका है उनके लिए और कहरा सो रुपें ने बढ़ा दिया आपका आप पचास रुपें मत दीजें पचास रुपें ही दीजें यह कितना मज़ेदार बात है और दूसरी अब वीपेल है कौन इस देश के दिन का 75 रुपीज माहिने का 2,250 रुपीज साल का 27,000 रुपीज से कम कमने वाला परिव वाला रहा है उनको 7,000 रुपें अक्ष्टा लेना पड़ता है उस जेन्यू में और पढ़ने के लिए और उनका 15,000 रुपीज बढ़ा दे रहे हैं इतना शर्मनाख है यह पीपियल नहीं बिलों पॉवर्टी लाइन का यह बेचो पॉप्लिसिटी लाइन है मीडिया के लि सारे लों के साथ कड़े हैं उतके सांगे लड़ने हैं और इसी पर इच के साथ जो इंटे क्या भीज बढ़े हैं आयाइटी के चातों पर लड़ा है और ऑ अविका फीहाइट नहीं होगा. जब हमारा टाक्स अलची बढ़ रहा है और उसका पैसा आप ने दिया आपका तनका भी बढ़ चुका है, हमारा फीहाइट नहीं हो सकता है. बलकि हमारे यूनिवर्सिटी बढ़ेंगे, हमारा मुप्रिया बढ़ेंगे, हमारी रोजगार धंटी दवाएं निसर दस्ता को बचाने के लिए बहुत जरूरी है कि हर ख़बर को शेर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें